इस मॉड्यूल में हम फाइलम आर्थ्रोपोडा की क्लास क्रस्टेशियंस के Androgenic glands को डिस्कस करेंगे। जहाँ तक Androgenic glands का ताल्लुक है, ये मेल और फीमेल दोनों क्रस्टेशियंस के अंदर मौजूद हैं। मेल क्रस्टेशियंस के अंदर Androgenic glands जो हैं सिफेलोथोरिक्स के अंदर मौजूद हैं और वहाँ पर ये दूसरे एंडोक्राइन फंक्शंस को भी मीडिएट करेंगे, यानी उनकी फंक्शनिंग को ये इम्प्रूव करेंगे। फीमेल्स के अंदर Androgenic glands के रूडिमेंट्स मौजूद हैं, लेकिन ये ग्लैंड्स जो हैं कभी भी फीमेल बॉडी के अंदर अडल्ट स्टेज में मेच्योर नहीं होते। नॉर्मली Androgenic glands जो हार्मोन प्रोड्यूस करते हैं ये रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स यानी मेल स्पेसिमन्स के अंदर उसकी टेस्टिस की डेवलपमेंट को प्रमोट करेंगे और जो मेल करेक्टरिस्टिक्स हैं लाइक गोनोपोड्स उनकी डेवलपमेंट में भी इम्पॉर्टेंट पार्ट प्ले करते हैं। अब अगर आर्थ्रोपोड्स क्रस्टेशियंस की बॉडी से Androgenic glands जो हैं इनको हम रिमूव कर दें, सपोज़ कि हम मेल स्पेसिमन के अंदर Androgenic glands को रिमूव कर दें तो उसका रिज़ल्ट क्या होगा? उसके रिज़ल्ट में वहाँ पर फीमेल करेक्टरिस्टिक्स जो हैं उनकी अपीयरेंस स्टार्ट हो जाएगी। और अगर हम एक्सपेरिमेंटली मेल की बॉडी से ये ग्लैंड्स रिमूव करके फीमेल की बॉडी में इम्प्लांट कर दें तो इसका रिज़ल्ट क्या होगा? फीमेल बॉडी के अंदर भी मेल करेक्टरिस्टिक्स लाइक टेस्टिस और गोनोपोड्स जो हैं उनकी डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाएगी। यानी ऑर्गन्स का मौजूद होना किसी भी बॉडी के अंदर और उसके अंदर से हार्मोन का प्रोड्यूस होना मेल करेक्टरिस्टिक्स को प्रमोट करता है और एक्सपेरिमेंटली फीमेल बॉडी के अंदर भी वही करेक्टरिस्टिक्स आ जाएंगे जो कि मेल बॉडी के अंदर मौजूद। ये हार्मोन्स जो हैं इन मेल सेक्सुअल करेक्टरिस्टिक्स के अलावा जो दूसरे बॉडी के फंक्शंस हैं, दूसरे हार्मोन्स हैं, उनके अंदर भी क्रस्टेशियंस के फंक्शंस को रेगुलेट करेगा। इसके अलावा ये भी देखा गया है कि कुछ ज़ूलॉजिस्ट ने इस बात को पर भी रिसर्च की है कि इनकी development of female brooding structure जो है in response to ovarian hormone that is also mediated in response to the hormones produced by these glands. इसके अलावा seasonal regulation of ovarian functions, regulation of body heart and body color changes of the eye stalk hormone, all these are regulated by this type of hormone. यहाँ पे ये आप देखें Androgenic glands, Androgenic glands जो हैं, this is the eye stalk, sinus gland, X organ, androgenic glands, Y organ. यहाँ पे Androgenic gland से जो हार्मोन प्रोड्यूस हो रहे हैं they are promoting the function of Y organ or male characteristics. Similarly, eye stalk, sinus gland, X organ, they are also mediating the function of other organs. So, so androgenic glands, they are mainly responsible for producing male sexual characteristics and in turn also regulate other types of glands or functioning of other type of glands and promote the regulation of hormones produced by different types of glands in the body.